Hi viewers, welcome to MissCrafty channel. Please don't forget to like, share and subscribe. आज हम बनाने वाले हैं वेस्ट प्लास्टिक की बॉटल से ये मल्टीपर्पज Lamp. आप देख सकते हो कितना एंटीक और यूनिक लुक है इसका। इसे बनाने के लिए हमें पचास रुपए से भी कम खर्चा आया है। आप यकीन नहीं करोगे, बहुत ही कम खर्चे में और घर में जो सामान अवेलेबल है उसी से हमने इसे बनाया है। और मैं आपको बहुत सारे ऑप्शन भी देने वाली हूँ। जो मैंने मटेरियल यूज़ किया है उसके अलावा आप बहुत सारी चीज़ें यूज़ करके जो आपके पास अवेलेबल है उसका यूज़ करके आप इसे बना सकते हो बहुत ही आसान तरीके से। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है बट मैं आपको सारी डिटेल, पूरा डिटेल में बताने वाली हूँ, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और अगर आपको मेरा craft पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लाइजॉल की बॉटल ली है। अगर आपके पास ऐसी बॉटल नहीं है लाइजॉल की तो आप कोई भी शैम्पू या फिर डेटॉल की बॉटल आती है बड़ी वाली, या मोप्स फ्लोर क्लीनर की बॉटल आती है, वो भी ले सकते हो। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच ग्लू और एक चम्मच पानी, इन दोनों को मिला के ये घोल बनाया है। और अब हम लेंगे टिश्यू पेपर। अगर आपके पास टिश्यू पेपर नहीं है तो आप इसके अलावा बेबी वाइप्स का भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप सिंपल न्यूज़पेपर होता है उसका यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से हमें पानी और ग्लू का जो घोल था वो पहले लगा के उसके ऊपर टिश्यू पेपर रख के फिर से उसे ग्लू और पानी लगाना है। धीरे से लगाइए, टिश्यू पेपर बहुत जल्दी गीला होके खराब होता है, इसलिए धीरे धीरे से आप इसके ऊपर टिश्यू पेपर की पूरी कोटिंग कर लीजिए। इस तरीके से आप छोटे छोटे टुकड़े करके पूरे बॉटल को अच्छे से कवर कीजिए। ये करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बॉटल प्लेन होती है और हम अच्छे से उस पर कोई भी काम नहीं कर सकते हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा रफ सरफेस बनाना है। तो देखिए मैंने पूरी अच्छे से कोटिंग कर ली है टिश्यू पेपर से और इसे सुखाया भी है। और इसके आगे की प्रोसेस करते हैं। यहाँ पे मैंने फोम शीट ली है। अगर आपके पास ऐसी फोम शीट नहीं है तो आप घर में जो कार्डबोर्ड होता है, बॉक्स होते हैं, उसे काट के भी ऐसा बना सकते हो। और ये देखिए मैंने इसके थोड़े से पीस काट लिए हैं और इसे हमें वॉल का लुक देना है, दीवार का लुक देना है।
तो आप इसे ग्लू गन की हेल्प से या फिर फेविकॉल की हेल्प से इसे अच्छे से चिपका सकते हो। और इसके ऊपर भी हमें ग्लू और वाटर का जो घोल है वो लगा के टिश्यू पेपर को ऊपर से अच्छे से कवर करना है। और देखिए, इसे भी मैंने अच्छे से सुखा लिया। यहाँ पे मैंने ली है वॉल पुट्टी और इसमें हम थोड़ा सा पानी मिला के अच्छे से डो बना लेंगे इसका। अगर आपके पास वॉल पुट्टी नहीं है तो आप Air Dry Clay से भी इसे बना सकते हो। Air Dry Clay की recipe मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, आप वहाँ जाके बना सकते हो या फिर आपको मार्केट में भी Air Dry Clay बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और ग्लू की हेल्प से हम आगे की प्रोसेस करेंगे। वॉल पुट्टी भी बीस रुपए का पैकेट आता है, बहुत सारी वॉल पुट्टी आती है तो इससे भी आप बहुत आसानी से बना सकते हो। वॉल पुट्टी के बहुत सारे क्राफ्ट्स मैंने बना रखे हैं, उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हो। बहुत ही सिंपल और कम बजट में आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हो। तो इस तरीके से हमें लड़की का शेप बनाना है। बहुत सॉफ्ट और स्मूथ डो बनाना होता है। देख सकते हो आप, बहुत ही स्मूथली आप इस पर काम कर सकते हो। थोड़ा मैं इसे फास्ट कर रही हूँ क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाती है, इसलिए मैं आपको फास्ट प्रोसेस में थोड़ा सा बता रही हूँ। और अगर आपको वॉल पुट्टी के दो पार्ट को जोड़ना है तो आप इसे थोड़ा सा पानी लगा के हल्के हाथों से स्मूथ करके आप इसे जॉइंट कर सकते हो। अगर आपको मेरा क्राफ्ट पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरे क्राफ्ट्स को शेयर करना ना भूलें। साथ ही में आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि अगला क्राफ्ट आपको क्या चाहिए या आपको मेरा क्राफ्ट कैसा लगा। और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकॉन भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस सबसे पहले मिलती रहे। और इस तरीके से हमें लड़की के पूरे पार्ट्स इस पे बनाने हैं। आप देख सकते हो वॉल पुट्टी से बिल्कुल परेशानी नहीं होती इसे बनाने में। आप Air Dry Clay भी यूज़ कर सकते हो, उसके भी मैंने लिंक भी बहुत सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, उससे भी आप बहुत सारे क्राफ्ट बना सकते हो। और इसे हमें पानी से स्मूथ करके रखना है। और देखिए इसका मैंने छोटा सा ब्रासलेट बनाया है हाथ पे। और इसके हम बनाने वाले हैं ड्रेस। आप अपने अकॉर्डिंग अपने पसंद से इसका लुक चेंज कर सकते हो।
मेरी हमेशा से यही कोशिश रहती है कि आपके लिए नए नए क्राफ्ट्स लेके आऊँ, वो भी कम बजट वाले, और घर में जो वेस्ट चीज़ें होती है उसी से आप बहुत अच्छे अच्छे home decor के लिए चीज़ें बना सकते हो, जैसे कि plastic bag, carry bag, shopping bags. और जो आपने शुरू में, वीडियो के शुरू में जो लैंप देखा, लैंप के ऊपर जो फ्लावर्स थे, वो फ्लावर्स भी मैंने घर पे जो शॉपिंग बैग, कैरी बैग आती है, प्लास्टिक की बैग, उसी से बनाए हैं। उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां जाके चेक कर सकते हो। तीन टाइप के फ्लावर आप उससे बना सकते हो, बहुत ही बढ़िया लुक आता है। और देखिए बहुत अच्छे से हम इसकी फिनिशिंग करके ड्रेस बनाएंगे।
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be.
आप देख सकते हो वॉल पुट्टी से बहुत ही स्मूथली वर्क किया जा सकता है।
But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.
तो इसकी हमने ड्रेस बना ली है। अब इसे हम पानी की हेल्प से स्मूथ करेंगे। आप देख सकते हो बहुत हल्के हाथों से पानी लगा के आप इसे स्मूथ कर लीजिए। और अगर आपके पास ऐसा टूल नहीं है तो आप घर में कोई भी पेन या नील कटर का यूज़ करके ड्रेस पे हल्की सी थोड़ी सी डिज़ाइन बना लीजिए, जैसे आपको पसंद है वैसे फ्लावर्स भी इस पे बना सकते हो आप। और फिर हम इसके बनाएंगे बाल। यहाँ पे मैंने वॉल पुट्टी की छोटी-छोटी कॉइल बनाई है, तो इस तरीके से आप उसे चिपका सकते हो फेविकॉल की हेल्प से।
मैंने मदर और डॉटर का एक स्टेचू बनाया है, उस पर भी मैंने जो बाल बनाए वो टिश्यू पेपर से बनाए हैं, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अगर आपको वॉल पुट्टी से दिक्कत हो रही है बाल बनाने में तो आप उस तरीके से भी वो वाली वीडियो देख के ज़रूर आप ट्राई कीजिए। इस पर भी आप वैसे बाल बना सकते हो। तो देखिए बहुत अच्छे से हमने बाल बना लिए हैं और चिपका भी लिए हैं। देख सकते हो कितना बढ़िया लुक आया है, बहुत ही यूनिक लग रहा है ये। और अब हम करेंगे कलर। तो यहाँ पे मैंने ब्राउन कलर लिया है, रेड में थोड़ा सा ब्लैक मिक्स करके मैंने कलर बनाया है और इसे हम हाईलाइट करने वाले हैं वाइट कलर से। यहाँ पे मैंने येलो कलर दिया है, लाइट येलो। आप अपने पसंद से कोई और भी कलर दे सकते हो। जैसे हमने बालों के लिए छोटी-छोटी कॉइल बनाई थी, वैसे ही बड़े साइज में हम कॉइल बनाने वाले हैं। और यहाँ पे हम जैसे कि बेल या फिर पेड़ का लुक देने वाले हैं। एक बात का ध्यान रखिए, वॉल पुट्टी का डो दो घंटे में सेट हो जाता है, ड्राई हो जाता है। अगर आप धीरे-धीरे काम करते हो तो आप थोड़ी-थोड़ी देर में वॉल पुट्टी का डो बनाइए, जितना आपको चाहिए उतना ही बना के रखिए, एक बार में ही ज़्यादा डो बना के मत रखिए। अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा डो बनाते हैं तो गीले कपड़े से ढक के इस डो को रखिए ताकि वो जल्दी ना सूखे। और यहाँ पे मैंने एक्रेलिक कलर का यूज़ किया है। इस तरीके से हमें अच्छे से फिनिशिंग करके काम करना है। और देख सकते हो मैंने बहुत सारे यहाँ पे कॉइल लगाए हैं पेड़ का लुक देने के लिए। और यहाँ पे हम फ्लावर्स बनाने वाले हैं। आप अलग छोटे-छोटे रोज़ भी बना सकते हो, बट मैं ऐसा फ्लावर्स बना रही हूँ, ये भी बहुत अच्छा लुक देता है जैसे कि आपने देखा है। और ज़्यादा इसमें टाइम भी नहीं लगता है, तो आप इस तरीके से बहुत अच्छे से फ्लावर्स बना सकते हो। और छोटे-छोटे मैंने यहाँ पे पत्ते भी बना लिए हैं। और अब हम करेंगे कलर। यहाँ पे मैंने बेबी पिंक कलर दिया है ड्रेस के लिए और बालों के लिए ब्लैक, और इन डालियों के लिए मैं कलर कर रही हूँ ग्रीन, और हमारे फ्लावर्स होंगे रेड। आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन हुआ है, बहुत ही सुंदर ये लग रहा है। तो चलिए आगे की प्रोसेस करते हैं। यहाँ पे मैंने फोम शीट ली है, उसकी बनाएंगे हम विंडो। अगर आपके पास ये नहीं है तो मैंने जैसे कि बताया आपको, आप कार्डबोर्ड का भी यूज़ कर सकते हो ऐसी विंडो बनाने के लिए, और डिज़ाइन आप अपने अकॉर्डिंग भी बना सकते हो।
और इसे हमें कट करके लेना है इस तरीके से। और इसे हम चिपकाने वाले ग्लू गन या फिर कोई भी स्ट्रॉन्ग ग्लू आता है या फेविकॉल से आप इसे चिपका सकते हो। इसमें जो हमने लाइट यूज़ की है उसके भी मैं आपको बहुत सारे ऑप्शन बताने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। और यहाँ पे मैंने पीछे छोटा सा होल बना रखा है, उसमें मैं एलईडी लाइट डाल रही हूँ। अगर आपके पास ऐसी लाइट नहीं है तो आप जो दिवाली में घर सजाने के लिए लाइट यूज़ करते हैं वो वाली लाइट लगा सकते हो। लाइट का मैं और एक ऑप्शन आपको देती हूँ, बट अभी आप देखिए कितना बहुत अच्छा एंटीक और यूनिक हमारा लैंप रेडी हो चुका है। आपको बीस रुपए में मार्केट में ऐसी लाइट मिल जाएगी, आप ये वाली भी यूज़ कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से। देख सकते हो बहुत ही यूनिक हमारा लैंप रेडी हो चुका है। आप इसे सिंपल home decor के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसे ही नए क्राफ्ट के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।